भारत देश बेहद धार्मिक और आध्यात्मिक से जुड़ा है। लोग यहाँ देवी देवताओं पर आस्था रखते हैं तो वहीं दूसरी ओर यहाँ बुरी शक्तियों को भी मानते हैं। ऐसी ही बुरी शक्तियाँ बहुत सी जगह को प्रभावित करती है। वहीं सबसे पहला और नंबर वन पर आता है Bhangarh ka kila. तो आइए जानते हैं हम विस्तार से कि क्या है ये Bhangarh ka kila का राज। तो Bhangarh kila केंद्र संरक्षित स्मारक है। लोग यहाँ सूर्य अस्त के बाद और सूर्य उदय के पहले जाना वर्जित समझते हैं। Bhangarh ka kila राजस्थान के अलवर जिले में अरावली की पहाड़ियों पर सरिस्का अभयारण्य में स्थित है। पहली नज़र में देखते ही ये डरावना एहसास पैदा करता है। यही कारण है कि यहाँ आसपास रहने वाले लोग अब धीरे धीरे यहाँ से हट रहे हैं। कई बार पर्यटकों ने यहाँ पर असामान्य घटनाएं होने की पुष्टि की है। यहाँ पर जाने वाले आसपास के लोग और पर्यटकों को छः बजे से पहले और शाम छः बजे के बाद रुकने की मनाही है। भानगढ़ किले की इतिहास की बात करें तो इसे आमेर के राजा भगवत दास ने अपने छोटे बेटे माधो सिंह के लिए सन पंद्रह सौ तिहत्तर में बनवाया था। बताया जाता है कि जिस धरती पर Bhangarh ka kila खड़ा है वह गुरु बालूनाथ नामक शक्तिशाली तपस्वी का था। कहा जाता है कि जब Bhangarh ka kila बन रहा था उस समय माधो सिंह ने तपस्वी से अनुमति मांगी थी। उन्हें एक शर्त पर तपस्वी ने अनुमति दी थी कि Bhangarh ka kila की परछाई किसी भी तपस्वी के घर पर न पड़े, अन्यथा Bhangarh ka kila बर्बाद हो जाएगा और ये बुरा साबित होगा। भानगढ़ किले की एक और कहानी प्रचलित है। इसमें रानी रत्नावली रहती थी जो बहुत अद्वितीय और खूबसूरत थी। उसकी खूबसूरती के चर्चे गांव से लेके पूरे किले के उस पार तक फैल गई थी और एक तपस्वी को इस बारे में पता चला। सिंधिया नाम का तपस्वी जादूगर इस बात से अवगत था कि रानी से उसका कोई मुकाबला नहीं था। साधु इतना भाग्यशाली था कि रानी रत्नावली की मालकिन को बाजार में तेल लेते हुए देखा और उसने तेल पर जादू कर दिया। साधु को ये लगता था कि रानी तेल को छूते ही खुद उसके हवाले कर देगी, परंतु रानी रत्नावली को उसके चाल के बारे में पता चल गया और उसने तेल की बूंदों को चट्टान पर डा, डाला और वो चट्टान लुढ़कते हुए साधु के पास चला गया और उसको कुचल दिया। मरने से पहले सिंधिया ने भानगढ़ को श्राप दिया और वो उस श्राप से कभी उबर न सका। दूसरी कहानी यह भी है कि अजबगढ़ और भानगढ़ के बीच लड़ाई हुई। इस दौरान रानी रत्नावली की मृत्यु हो गई, जिससे उस सिंधिया को और बल मिल गया। अगर आपको इस स्थान पर जाना है तो मैं बताती हूँ कि आप इस जगह पर किस तरह से पहुँच सकते हैं।
पहली चॉइस है सड़क मार्ग। अगर आप सड़क मार्ग से जाना चाहते हैं तो दिल्ली से लगभग तीन सौ किलोमीटर की दूरी पर भानगढ़ स्थित है। आप इसे किसी बस में या अपने खुद के पर्सनल गाड़ी से भी जा सकते हैं। कोशिश करें कि आप सुबह निकलें, जिससे सूर्यास्त तक आप वापस आ सकते हैं। आप भानगढ़ के साथ साथ नीमराना, जयपुर, सरिस्का, अलवर भी घूम सकते हैं। इसके लिए आप पर्सनल गाड़ी पर ही जाएं, जिससे आप आसपास की जगह आसानी से घूम सकेंगे। वैकल्पिक रूप से आप दिल्ली से भानगढ़ जाने के लिए शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन भी ले सकते हैं, परंतु आपको इसे पहले से ही बुक कराना होगा। फिर भानगढ़ से आप किसी टैक्सी से जा सकते हैं। ध्यान रखें कि भानगढ़ की आसपास किसी होटल या रेस्टोरेंट की सुविधा नहीं है। हालांकि आसपास कुछ दूर में आपको ढाबे की सुविधा मिल जाएगी। आप रास्ते के सफ़र के लिए घर का खाना ही रखें, क्योंकि यहाँ आसपास आपको खाने में दिक्कत होगी। यहाँ जाने का समय सुबह छः बजे से शाम छः बजे तक का है। आप यहाँ अक्टूबर से फरवरी के बीच आएँ, क्योंकि इस समय मौसम घूमने लायक और ठंडा होता है। तो ये वीडियो कैसी लगती है मुझे ज़रूर, और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।